अगला मीटिंग होगा तो उसमें फिर बता देंगे कि बहुत तेजी से आपस में बात्चित करके आगे का तय कर लिजे देर मत करियां तो चाहते हैं सब एक जूठो करके और जो आजादी की लड़ाई लड़ी गई उसको कोई भूले ने पहले तक इतना बार कॉंग्रेस भी अब बाद है कि हम तो यही चाहते हैं कि बहुत तेजी से जब एक जल्दी से जल्दी हो जाए तो तो बात में पिर दूसरा दिन तय करेंगे तो जैसे ही होगा अब आब आपकल निव छप रहा था कि हम नहीं जा रहे हैं रिपात तु बात है अरे बीच में को बुखार न उसके चलते उसी में खवरा आत हम कहा दे कि और लोग जाएंगे इनके बारे में कहें यह भी रहेंगे आँ सब लोग रहेंगे इधर से आब बाद में जब आगए होगा तो हम नहीं जाएंगे सब लोग करे काम और अलग-अलग राज्यों का हम आपको बता देते हैं अब एक ही चीज हम आप लोगों को बोल देते हैं कि अगला मीटिंग होगा तो उसमें फिर बता देंगे कि बहुत तेजी से आपस में बात्षित करके आगे का तय कर लिजे देर मत करें अब देर न रह हैं जी हम एक साल से कितना दिन से पोश्चिस कर रहे हैं तब बाकी बीच में छुना होता तो सब पटिया अपने अपने लिए लगे लहरत आता है वह लगती है हम तो चाहते हैं कि जितने लोग एक साथ हैं हम मिल करके आगे भी अन्य राज्यों कर लड़ना है उसके लिए ह हम लोग फिर जरूर लोगों को कहेंगे और एक बात और हम कहा देता है बिना मतलब कि मेरे बारे में आता है कि हम चाहते हैं हमको कुछ नहीं चाहिए हम सुरू से कहते हैं हम तो चाहते हैं राज्य के हित में हैं और जो अपना राज्य कर देश के और समझे कि जो बदल रहे है यह लोग अभी जिनको पावर में है पूरा का पूरा इत्यास सब कुछ बदल रहे हैं तो हम तो चाहते हैं सब एक जुठो करके और जो आजादी की लड़ाई लड़ी गई उसको कोई भूले नहीं गई पिढ़ी के लोगों को याद रखी तो हम इसले चाहते हैं तेगी से सब कुछ किये हैं तब आगे कुछ नहीं हम तो चाहते हैं एक जुठो करके सब लड़े और बाकी हम किसी पर कुछ